नमस्कार, कारकम्य उप्रस्तित, आचार्य स्री महस्रमन जी, मुनी गान, पुझ्य साद्वी जी गान और सभी स्रत धालू हमारा ये भारत हजारों वर्षों से संतों की, रुशियों की, मुनियों की, आचार्यों की, एक महान परंपरा की धर्ती रहा है काल के थपेडों ने कैसी भी चुनोतियां पेश की हो, लेकिन ये परंपरा वैसी ही चलती रही हमारे हाँ आचार्य वही बना है जिसने हमें चरैवेती, चरैवेती का मंत्र दिया हमारे हाँ आचार्य वही हुआ है जिसने चरैवेती, चरैवेती के मंत्र को जीया है स्वेतांबर तेरा पंततों, चरैवेती, चरैवेती की सतत गतिशलता की इस महान परंपरा को नई उंचाई देता आया है आचार्य विक्षू ने शिथिलता के त्याग को ही आध्यात्मिक संकल्प बनाया था आध्यूनिक समय में आचार्य तुलसी और आचार्य महाप्रग्ने जी से जो प्रारंब हुई महान परंपरा आज आचार्य महास्रमन जी के रूप में हम सब के सामने जीवन्त है आचार्य महास्रमन जी के साथ वर्षों में अठारा हजार किलोमेटर की ये पदयात्रा पुरी की है ये पदयात्रा दुनिया के तीन देशों की यात्रा थी इसके जरिये आचार्य स्री ने वसुध है उकुटम कम के भारत के विचार को विस्तार दिया है इसी पदयात्रा ने देश के विस्त राज्यों को एक विचार से एक प्रेरण से जोड़ा जहां अहिंसा है वहीं एकता है जहां एकता है वहीं अखंडता है जहां अखंडता है वहीं स्रेष्टता है मैं मानता हूँ आपने एक भारत, श्रेष्ट भारत के मंत्र को अध्यात्मिक संकल्प के रूप में प्रसारित करने का काम किया है मैं इस आत्रा के पुर्ण होने पर आचारिय महा स्रमण जी को और सभी अनुवाईयों को स्रध्धा पुर्वक अनेक अनेक बधाई देता हूँ साथियों स्वेतांबर तेरा पंत के आचारियों का मुझे हमेश रासे ही विशेस नेह मिलता रहा है आचारिय तुलसी जी, उनके पतधर, आचारिय महा प्रग्य जी और अब आचारिय महा स्रमण जी इन सब का मैं विशेस कुर्पापात्र रहा हूँ इसी प्रेम के कारण मुझे तेरा पंत के आयोजनों से जूडने का सवभाग्य भी मिलता रहा है इसी प्रेम के कारण मैंने आप आचारियों के बीच ये कहा था कि ये तेरा पंत है, ये मेरा पंत है भाईयों भेनों मैं जब आचारिय जी महा स्रमण जी की इस प्रद्यात्रा से जोड़ी जानकारी देख रहा था तो मुझे उसमें भी एक सुखत संयोग दिखा आपने ये यात्रा 2014 में दिल्ली के लाल किले से शुरू की थी उस वर्ष देश ने भी एक नई यात्रा शुरू की और मैंने लाल के लिए से कहा था कि ये नई भारत की नई यात्रा है अपनी इस यात्रा में देश के भी वही संकल्प रहे जनसेवा जनकल्यान आज आप करोणों देश वास्यों से मिलकर परिवर्तन के इस महा यग्य में उनकी भागीदारी की सपत दिलाकर दिल्ली आये हैं मुझे भरोसा है आपने देश के कौने कौने में जन जन में नई भारत की इस नई यात्रा की उर्जा को अनुभव किया होगा उसे साक्षा देखा होगा मेरा आग्रह है कि बदलते भारत के ये अनुभव आप जितना जादा देश वास्यों के साथ साजा करेंगे उतनी ही उन्हें प्रिणा मिलेगी साथियों आच्यायर इस्री ने अपनी इस पधियात्रा में सद्भावना नईतिक्ता और नशामुक्ति एक संकल्प के रुपे समाथ के सामने पेश किया है मुझे बताया गया है कि इस दौरान लाखो लाख लोग नशामुक्ति जैसे संकल्प से जुड़े हैं ये अपने आप में बहुत बड़ा अभियान है आध्यात्मिक दुरुष्टी से देखें तो हम स्वका साक्षातकार तभी कर पाते हैं जब हम व्यशन से मुक्त होते हैं ये व्यशन ये नशा लोब लालच और स्वार्थ का भी हो सकता है जब स्वयम से साक्षातकार होता है तभी स्वयम में स्वर्वम के दर्शन होते हैं तभी हमें स्वार्थ से उपर उठकर परमार्थ के लिए अपने कर्तवियों का बोध होता है साथियों आज आज़ादी के अमरुत महुत्सों में देश भी स्वय से उपर उठकर समाज और राष्ट के लिए कर्तवियों का आहवान कर रहा है आज़ देश, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के संकल्प पर आगे बढ़ रहा है सरकार एही सब कुछ करेगी, सत्ता ही सब कुछ चलाएगी, ये कभी भी भारत का भाव नहीं रहा है ये भारत के प्रकृती ही नहीं रही है हमारे हाँ राजसत्ता, समाजसत्ता, अध्यात्मसत्ता सबकी बराबर भूमी का रही है हमारे हाँ करतव्य धर्म रहा है मुझे आचारिय तुन्सी जी की एक वाद भी याद आ रही है वो कहते थे मैं सबसे पहले मानव हूँ फिर मैं एक धार्विक व्यक्ति हूँ फिर मैं एक साधना करने वाला जैन मूनी हूँ उसके बाद मैं तेरा पंध का आचारिय हूँ कर्तव्य पत पर चलते हुए आज देश भी अपने संकल्पों में यही भाव दोहरा रहा है साथियों मुझे खुशी है कि आज एक नए भारत के सपने के साथ हमारा भारत सामुहिका की सक्ति से आगे बढ़ रहा है आज हमारी आध्यात्मिक शक्तियां हमारे आचारिय हमारे संत सब मिलकर भारत के भविश्य को दिशा दे रहे हैं मेरी प्रार्थना है आप देश की इन अपेशाओं को देश के प्रयासों को भी जन जन तक ले जाने का एक सक्रिय माध्यम बने आज हादी के अमरित काल में देश जिन संकल्पों पर आगे बढ़ रहा है चाहे वो परियावरन का विशे हो पोशन का प्रश्ण हो या फिर गरीबों के कल्यान के लिए प्रयास इन सभी संकल्पों में आपकी बड़ी भूमी का है मुझे पूरा भरोसा है कि आप संतों का आशिरवात देश के इन प्रयासों को और अधिक प्रभावी बनाएंगे और अधिक सफल बनाएंगे इसी भावना के साथ सभी संतों के चरणों में बंदन करते हुए आप सबका रुदय पुर्वक बहुत बहुत धन्यवाद